आज हम सीखेंगे बट्टा और खरीदारी से संबंधित कर के बारे में। अक्सर दुकानदार ग्राहकों को आकर्षित करने के लिए तथा अपनी वस्तुओं को बेचने के लिए वस्तु के अंकित मूल्य यानी मार्क्ड प्राइस एमपी पर कुछ छूट देते हैं। जैसे यहाँ एक कमीज का अंकित मूल्य दो सौ पचास रुपए है, जबकि उसका विक्रय मूल्य यानी सेलिंग प्राइस एसपी दो सौ रुपए है। इस तरह से ग्राहक को अंकित मूल्य पर कुछ छूट मिल रही है, जिसके साथ वह कमीज को दो सौ रुपए में खरीद सकता है। किसी वस्तु के अंकित मूल्य में दी जाने वाली छूट को बट्टा यानी Discount कहते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि यहाँ बट्टा कितना है? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। हम अंकित मूल्य से विक्रय मूल्य को घटाकर बट्टा ज्ञात करते हैं। जैसे इस स्थिति में बट्टा बराबर अंकित मूल्य दो सौ पचास रुपए, ऋण विक्रय मूल्य दो सौ रुपए बराबर पचास रुपए। अधिकतर बट्टा प्रतिशत के रूप में दिया हुआ होता है, इसलिए हम इस स्थिति में बट्टे के प्रतिशत की गणना करेंगे। चूँकि बट्टा अंकित मूल्य पर है, इसलिए हम अंकित मूल्य को आधार मानते हैं और बट्टा प्रतिशत में दर्शाते हैं। यह हम इस प्रकार करते हैं। जैसे यहाँ बट्टा प्रतिशत बराबर पचास बटे दो सौ पचास गुणा सौ प्रतिशत बराबर एक बटे पाँच गुणा सौ प्रतिशत बराबर बीस प्रतिशत। अब चलिए जानते हैं खरीदारी से संबंधित कर यानी Tax के बारे में। हम तरह-तरह की वस्तुएँ खरीदते हैं। क्या आपने खरीदारी के बिल को ठीक से देखा है? आपने पाया होगा कि इस पर वस्तु के मूल्य के साथ कुछ अतिरिक्त मूल्य कर यानी Tax के रूप में लिया जाता है, जैसे बिक्री कर यानी सेल्स Tax, वैट यानी वैल्यू एडेड Tax या माल और सेवा कर यानी goods and services tax GST इत्यादि। यह कर सरकार को चुकाया जाता है, जिसे सरकार स्वास्थ्य, शिक्षा जैसी सुविधाओं के लिए खर्च करती है। अधिकतर करों को प्रतिशत के रूप में दर्शाया जाता है। चलिए कुछ उदाहरणों से सीखें कि इनकी गणना कैसे की जाती है।
सायली तीन सौ रुपए की एक किताब खरीदती है। यदि बिक्री कर की दर सात प्रतिशत है तो ज्ञात कीजिए उसके द्वारा दुकानदार को कितनी धनराशि दी जाएगी। यहाँ तीन सौ रुपए किताब का विक्रय मूल्य है। बिक्री कर हमेशा वस्तु के विक्रय मूल्य पर लगता है और यह बिल की धनराशि में जोड़ दिया जाता है। इस तरह से यहाँ तीन सौ रुपए पर अतिरिक्त सात प्रतिशत का बिक्री कर लगेगा, यानी कि बिक्री कर बराबर सात बटे सौ गुणा तीन सौ बराबर इक्कीस रुपए, यानी कि तीन सौ रुपए की किताब खरीदने पर इक्कीस रुपए बिक्री कर लगेगा, यानी कि बिल की देय राशि होगी क्रय मूल्य यानी कॉस्ट प्राइस धन बिक्री कर यानी सेल्स टैक्स बराबर तीन सौ रुपए धन इक्कीस रुपए बराबर तीन सौ इक्कीस रुपए। जुलाई 2017 से भारत सरकार ने माल और सेवा कर या जीएसटी लागू किया है। यह कर माल की आपूर्ति यानी सप्लाई ऑफ़ गुड्स या सेवा यानी सर्विसेज़ या दोनों पर लगाया जाता है। मान लीजिए एक दुकानदार ने अठारह हजार आठ सौ अस्सी रुपए में एक टीवी बेचा जिसमें 18 प्रतिशत जीएसटी सम्मिलित था। पता कीजिए जीएसटी जोड़ने से पहले टीवी का मूल्य क्या था। 18 प्रतिशत का अर्थ है 18 बटे सौ, यानी कि अगर हम टीवी का प्रारंभिक विक्रय मूल्य सौ रुपये माने तो इस पर 18 रुपये जीएसटी लगता है। इस तरह से विक्रय मूल्य होगा सौ रुपये धन अठारह रुपये बराबर एक सौ अठारह रुपये। जब विक्रय मूल्य एक सौ अठारह रुपये है तब प्रारंभिक विक्रय मूल्य सौ रुपये है। इस तरह से जब विक्रय मूल्य एक रुपये होगा तब प्रारंभिक विक्रय मूल्य सौ बटे एक सौ अठारह रुपये होगा। इस तरह से जब विक्रय मूल्य अठारह हजार आठ सौ अस्सी होगा तब प्रारंभिक विक्रय मूल्य होगा सौ बटे एक सौ अठारह गुणा अठारह हजार आठ सौ अस्सी रुपये बराबर सौ गुणा एक सौ साठ रुपये बराबर सोलह हजार रुपये। इस तरह से जीएसटी जोड़ने से पहले टीवी का मूल्य था सोलह हजार रुपये। आज हमने सीखा बट्टा और खरीदारी से संबंधित कर के बारे में। अगले वीडियो में इनसे जुड़े कुछ मजेदार उदाहरणों को देखेंगे।